नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। लोकसभा चुनावों का आगाज 19 अप्रैल से हो गया और अब तक दो चरणों में देश की एक सौ इक्यानवे सीटों पर मतदान की प्रक्रिया पूरी हुई। इसके बाद अब 7 मई को तीसरे चरण का मतदान होगा। बताते चलें कि इसी प्रकार से 7 चरणों में मतदान की प्रक्रिया पूरी होगी और फिर जाकर कि 4 जून को चुनावी नतीजे सामने आएंगे। इस सब के बीच चर्चा का विषय बिहार में इस वक्त पवन सिंह भी बने हुए हैं। जी हां, भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पहली एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की सूची जारी करते हुए पवन सिंह को पश्चिम बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से अपना उम्मीदवार बनाया था, लेकिन उसके अगले ही दिन पवन सिंह ने ट्वीट करके टिकट लौटाने की घोषणा जैसे ही की, उसके बाद से सियासी गलियारों में उनकी चर्चाएं तेज हो गई कि आखिर पवन सिंह ने बीजेपी का टिकट लौटाने का फैसला क्यों किया। दरअसल आपको बता दें कि आसनसोल से मौजूदा वक्त में टीएमसी के सांसद शत्रुघ्न सिन्हा हैं, जो भोजपुरी सिनेमा के बड़े ही दिग्गज कलाकार माने जाते हैं। ऐसे में ये एक प्रमुख कारण माना गया कि पवन सिंह ने आसनसोल से शत्रुघ्न सिन्हा के चलते अपना नाम वापस लिया और पार्टी को टिकट उसको लौटा दिया। लेकिन अब जिस तरीके से पवन सिंह ने बिहार की काराकाट सीट से निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरकर अपनी ताल ठोकी है, उसके बाद से माना जा रहा है कि पवन सिंह का चुनाव लड़ने को लेकर पहले कोई और मूड था जो बीजेपी के टिकट मिलते ही बदल गया। इस सब के बीच अब चर्चा ये भी है कि पवन सिंह भोजपुरी कलाकार और बीजेपी के उत्तर पूर्वी दिल्ली से सांसद मनोज तिवारी के मनाने पर भारतीय जनता पार्टी में वापस आ सकते हैं। हालांकि इस बात पर अभी कोई पुष्टि या किसी का कोई बयान सामने नहीं आया, लेकिन चर्चाओं में ये लगातार बनी हुई है क्योंकि मनोज तिवारी भी भोजपुरी के दिग्गज कलाकार हैं और पवन सिंह और मनोज तिवारी दोनों के बीच अच्छी खासी दोस्ती मानी जाती है। ऐसे में अब चर्चा ये भी है कि पवन सिंह को अगर मनोज तिवारी मनाते हैं तो वो निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर अपना नामांकन रद्द कर सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी में वापसी कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।